bihar में आधुनिक बिहार बनाने की तैयारी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कर दी है, जिसकी शुरुआत पहले ही राजधानी पटना में इलेक्ट्रिक बसों के परिचालन से शुरू कर दी गई थी। लेकिन अब ये जो बसें हैं ये पटना नगर निगम में चलेंगी और सबसे अच्छी बात क्या है कि ये इको फ्रेंडली बस है जो कि सीएनजी है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के तहत ये चलेगी बस। और ये करीब 50 ऐसी बसें हैं जो टाटा मोटर्स की तरफ से आई हैं और ये सारी बसें राजधानी पटना में चलेंगी। आप देख सकते हैं कि कितनी सारी बसें यहाँ लाइन से लगी हुई हैं। ये सारी बसें पटना के परिवहन विभाग में अभी लगी हुई हैं। इसको मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा हरी झंडी देकर शुरू किया जाएगा। ये सारी ग्रीन बसें हैं क्योंकि सीएनजी बसें हैं, इसीलिए इसे इको ग्रीन कहा गया है और ये सब पटना नगर निगम में चलेंगी। आइए आपको दिखाते हैं बस के अंदर कि किस तरीके से ये किस किस सुविधाओं से ये लैस है ये बस और किस तरीके से इसको बनाया गया है। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये बस के अंदर की है। ये आधुनिक बस आपको इसलिए मैंने बोला क्योंकि इसके अंदर सारी आधुनिक जो चीज़ें हैं वो लगी हुई हैं। इसमें जो नई गाइडलाइन है सरकार की तरफ से उसमें सारी कुछ लगी है। इसमें कैमरा से लेके हर कुछ लैस है। Emergency stop start stop button सब भी दिया हुआ है, फायर एक्सटिंग्विशर भी है। ये जो बसें हैं ये इतनी अच्छी बनाई गई हैं, इसमें सीट जो है उसकी क्षमता कम की गई है ताकि लोगों में दिक्कत ना आए और हर जगह पर हेल्प बटन लगाया गया है ताकि जो पैसेंजर है उन्हें दिक्कत ना हो। इंडिकेशन के लिए पीछे बोर्ड भी लगा हुआ है कि कौन सी बस कहाँ जाएगी। इमरजेंसी एग्जिट भी दिया गया है। हर जगह पर दो दो के लाइन में जो कतारों में ये सीट्स लगी हुई हैं, ये सीट्स काफ़ी कुशनदायक भी हैं और सरकार की तरफ से ये एक अच्छी पहल देखी जा रही है क्योंकि सरकार बीते दिन राजधानी पटना में कुछ बसें निकाली थी जो इलेक्ट्रिक बसें थी, जो एसी इलेक्ट्रिक बस थी। उसके बाद कयास ये लगाए ज़रूर जा रहे थे कि यहाँ पर अब सीएनजी बसों का भी परिचालन होगा। उसके बाद अब ये तस्वीरें देखें कि सीएनजी बसें यहाँ आ गई हैं राजधानी पटना में। ये सारी सीएनजी बसें जो हैं वो राजधानी पटना में नगर विकास परिवहन पथ परिवहन निगम के थ्रू दिया गया है और ये सारी बसें आप देख लें पटना नगर निगम में चलेंगी। करीब 50 बसें हैं टाटा की तरफ से वो यहाँ पे आई हैं और अब ये राजधानी पटना की शोभा बढ़ाएंगी क्योंकि ट्रैफिक और पॉल्यूशन राजधानी पटना में काफ़ी बढ़ गया था। अन्य राज्यों में भी सीएनजी बसें चल रही थी और अब ये पहल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किया गया है कि अब राजधानी पटना में भी सीएनजी बसों का परिचालन होगा। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं उत्कर्ष, dtvbharat, Patna.